भारत में भी इस तरह के स्थेटी हो सकती है। है ये कि दुनिया में जो भी खराब होता है, जो गलत होता है, वो ये कामना करते हैं कि वो भारत में भी हो। भारत एक बहुत ही मजबूत लोगतंत्र है। भारत की लगातार बढ़ रही प्रतिष्टा, भारत का लगातार बढ़ रही जीडिपी, उसकी चर्चाना करके ये ऐसे अब शकुन बात करते हैं, देश की जनता देख रही है। मुझे भी पता चला, कुछ सोसल मीडिया पे चितर भी चल रहे हैं। अब देखिए, पाकिस्तान से राहूल गांदी जी सहित और कई और लोगों को आम आये हैं। और बड़े चाव से ये लोग खा रहे हैं। लेकिन यहां मैं याद करता हूँ, कुछ दिन पहले इन्होंने कहा था कि हमें उत्तर प्रदेश के आम अच्छे नहीं लगते हैं। उत्तर प्रदेश का जो होता है उसका अच्छा स्वाद नहीं लगता। लेकिन पाकिस्तान के आम का स्वाद इनको अच्छा लगता है। पाकिस्तान की बाते भी इनको अच्छे लगती है। सब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में बहुत इनके चाहने वाले भी है राहूल गानी जी की लेकिन एक बड़ा सवाल उठता है कि आपको पाकिस्तान के आम स्विकार करने चाहिए क्या उत्तर प्रदेश के आम अगर आपको स्विकार नहीं है राहूल जी तो ये पाकिस्तान के आम भी स्विकार नहीं होने चाहिए दिल्ने में कोचिन का मामला हुआ तो जाँच अब सीबियाई करेगी इसको लेकर करेगी दोको मेरा तुम मानना है कि इसकी जाँच अल्मोस जिस अस्तर पे हुई है उसमें दो सिबियाई जाँच रहे हैं लेकिन अब पता नहीं इसमें अचानक सिबियाई जाँच लेकर के मामला को इतना लंबा क्यों किया जा रहा है क्योंकि नाली जाम है नाली साफ नहीं हुई नाली साफ नहीं होने से जो नाले का पानी तो सड़क प्याया सड़क भरी और जो कोई बहुत बड़ा rocket science तो नहीं है लेकिन मुझे कहीं न कहीं लग रहा है कि दिल्ली सरकार अपनी गलतियों को चुपाने के लिए वो CVI inquiry में इंट्रेस्ट ले रही है क्योंकि इससे मामला ठंडा होगा क्योंकि अपना है